Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh Uttar Pradesh. दोस्तों, कोरोना क्राइसिस यानी कोरोना का वैश्विक कहर, जहां एक दूसरे को मीटिंग के लिए दोस्तों एहतियात बरतने के लिए सजेस्ट करता है, वहीं कोरोना क्राइसिस ने एक नए डायमेंशन, जी हाँ दोस्तों, शिक्षा के डिजिटलाइजेशन को प्रमोट किया है। सरकार ने इसे अपॉर्चुनिटी के रूप में दोस्तों इस्तेमाल किया है। इस समय जो भी प्रशिक्षण दोस्तों हो रहे हैं, पहले जनपद में सत्रह एकेडमिक रिसोर्स पर्सन, जी हाँ दोस्तों, पहले चरण में जनपद प्रतापगढ़ में सत्रह एकेडमिक रिसोर्स पर्सन का चयन हुआ और उनका चार दिवसीय जो प्रशिक्षण है वो सीमेट प्रयागराज में संपन्न हुआ। दूसरे चरण में तैंतीस एकेडमिक रिसोर्स पर्सन का दोस्तों सिलेक्शन हुआ और उसके बाद तीसरे चरण में भी ऐसे ही जनपद में एकेडमिक रिसोर्स पर्सन का दोस्तों चयन हुआ। कुल मिलाकर के इस समय चौवन एकेडमिक रिसोर्स पर्सन का प्रशिक्षण दोस्तों होना है। और सबसे बड़ी बात है कि ये जो प्रशिक्षण होना है, अब हमारे जो भी ARP शिक्षक साथी हैं, जो भी हमारे एकेडमिक रिसोर्स पर्सन हैं, उन्हें दोस्तों सीमेट के चक्कर नहीं लगाने होंगे, उन्हें सीमेट बिल्कुल नहीं जाना है। उन्हों उन्हें अपनी सुविधा के हिसाब से गूगल मीट के माध्यम से चार दिवसीय अपना जो है इसी कैरियर से रिलेटेड एकेडमिक रिसोर्स पर्सन के कार्य और दायित्व के निर्वहन से संबंधित इन्हें सीमेट प्रयागराज के माध्यम से दोस्तों प्रशिक्षित किया जाएगा। तो दोस्तों बड़ी बात है कि इस कोरोना नामक वैश्विक महामारी के कहर ने शिक्षा जगत के क्षेत्र में एक नए क्षितिज को दोस्तों ओपन किया है, एक नए डायमेंशन पे काम हुआ है और इसमें सफलता भी मिली है। तो आज हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि केवल जनपद प्रतापगढ़ ही नहीं, उत्तर प्रदेश के समस्त जनपदों में जो नवनियुक्त एकेडमिक रिसोर्स पर्सन हैं, अब उनका जो प्रशिक्षण होगा, जॉब से रिलेटेड जो उनकी ट्रेनिंग होगी कि उन्हें कैसे अपने ब्लॉक में रह के शिक्षकों की क्षमता संवर्धन के लिए काम करने हैं, कैसे आपको सपोर्टिव सुपरविज़न करने हैं, कैसे प्रेरणा डैशबोर्ड का आपको प्रयोग करने हैं, कैसे लर्निंग आउटकम में आपको वृद्धि करने हैं, ये सारा का सारा जो उनको ट्रेनिंग का जो है ओरिएंटेशन है वो गूगल मीट के माध्यम से सीमेट के जो ट्रेनर्स हैं वो दोस्तों प्रोवाइड करते हैं, करेंगे। आते हैं, देखते हैं पूरा का पूरा शेड्यूल क्या है।
दोस्तों, ये लेटर है महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक, इसके प्रेषक हैं और सेवा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश पत्रांक गुणात्मक विंग से जारी हुआ है। और यहाँ पे दोस्तों आप पत्र की संख्या भी देख सकते हैं, फोर सेवन ज़ीरो एट, दिनांक 28 सितंबर 2020। महोदय महोदया, शासनादेश संख्या nine zero two oblique sixty eight dash five dash two zero one nine दिनांक 22 अक्टूबर 2019 के क्रम में जनपदों में नियुक्त नवनियुक्त एकेडमिक रिसोर्स पर्सन यानी ARP की ऑनलाइन प्रशिक्षण दिनांक 28 सितंबर 2020 से आयोजित किया जा रहा है। तत्संबंधी सीमेंट प्रयागराज का पत्रांक पचासी oblique two zero two zero dash two one दिनांक 22 सितंबर 2020 संलग्न है। दोस्तों, इसी पत्र के साथ वो अटैच है। उक्त प्रशिक्षण में mission Prerna, supportive supervision, Diksha app, mission Prerna की ई पाठशाला फेज टू, ARP का कार्य दायित्व, बालिका शिक्षा, ऑपरेशन कायाकल्प, सामुदायिक सहभागिता, समेकित शिक्षा, शिक्षक डायरी, आधारशिला, क्रियान्वयन संदर्शिका इत्यादि विषयों पर ARP का क्षमता संवर्धन किया जाएगा। उक्त प्रशिक्षण महत्वपूर्ण एवं समयबद्ध है, जिसमें संलग्न समय सारणी के अनुसार सभी नवनियुक्त ARP की प्रतिभागिता अनिवार्य है। अतः संलग्न समय सारणी ऑब्लिक मीटिंग लिंक के अनुसार नवनियुक्त ARP की प्रतिभागिता सुनिश्चित कराएँ। तो दोस्तों, ये श्री विजय किरण आनंद जी का लेटर है, महानिदेशक स्कूल शिक्षा। आते हैं सीमेट के लेटर पे। तो ये दोस्तों राज्य शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान सीमेट उत्तर प्रदेश प्रयागराज के माध्यम से प्रशिक्षण होना है। सेवा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद। विषय नवनियुक्त ARP का ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम अब ये कब से कब तक होना है, देखिए दोस्तों, 28 सितंबर से ये शुरू होगा, 29 अक्टूबर 2020 के मध्य तक इसको चलना है। महोदय महोदया, समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत वर्ष 2020-21 में प्रस्तावित कार्यक्रमों में से नवनियुक्त ARP का चार दिवसीय चार दिन का प्रशिक्षण रहेगा। आधारभूत ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम दिनांक 28 सितंबर 2020 से 29 अक्टूबर 2020 के मध्य संस्थान में आयोजित किया जा रहा है। उक्त प्रशिक्षण कार्यक्रम का विस्तृत विवरण संस्थान द्वारा तैयार कर लिया गया है। यह विवरण बैचवार, जनपदवार एवं समय सारणी के साथ समस्त जनपदों को प्रेषित किया जा रहा है। आपसे अनुरोध है कि प्रस्तावित तिथि एवं समय अनुसार सभी जनपदों के नवनियुक्त ARP का ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम में प्रतिभाग सुनिश्चित करवाएं तथा सीमेट प्रयागराज को अपने जनपद के बैचवार प्रतिभाग करने वाले प्रतिभागियों की सूची ईमेल के माध्यम से 26 सितंबर 2020 तक अवश्य उपलब्ध करा दें। यह प्रशिक्षण कार्यक्रम गूगल मीट एप्लीकेशन के माध्यम से आयोजित किया जाएगा, जिसकी लिंक पत्र के साथ संलग्न कर प्रेषित की जा रही, जो प्रतिभागियों के ऑनलाइन प्रशिक्षण हेतु प्रातः साढ़े नौ बजे से दो बजे तक पहले और दूसरे बैच तथा साढ़े ग्यारह से चार बजे तक तीसरे और चौथे बैच के लिए सक्रिय रहेगी। यही लिंक प्रशिक्षण के चारों दिवसों के लिए प्रयुक्त होगी। पंजीकरण हेतु लिंक प्रशिक्षण वाले दिन प्रशिक्षण से पूर्व उपलब्ध कराया जाएगा। विस्तृत विवरण समय सारणी एवं लिंक जनपदवार व बैचवार पत्र के साथ संलग्न है। तो दोस्तों, इसमें आपको हम बता दें कि चार बैच में ट्रेनिंग होनी है। पहला और दूसरा जो बैच है उसका रजिस्ट्रेशन यहाँ दिया गया है, उसका पंजीकरण साढ़े नौ बजे से ले लेके दस बजे तक होना है और ट्रेनिंग दस से लेके दो बजे तक चलनी है। और दूसरा जो बैच रहेगा उसका दूसरा प्रथम और द्वितीय बैच तो दोस्तों हो गया, उसका रजिस्ट्रेशन जैसे मैंने बताया साढ़े नौ से दस के बीच में होना है, दस से दो प्रशिक्षण होना है। तीसरा और चौथा अगर हम बैच की बात करें तो इसका रजिस्ट्रेशन साढ़े ग्यारह से बारह के बीच में होना है और प्रशिक्षण बारह से लेकर चार तक होना है। अब हम आते हैं अपने जनपद प्रतापगढ़ की ओर। दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि 28 से ट्रेनिंग है। यहाँ पे आप जनपदों की संख्या भी देख रहे हैं। ये batch one, batch two, batch three, batch four, तो चार बैच में ये प्रशिक्षण है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया बैच वन, बैच टू, तो ये आप देख सकते हैं कि बैच वन, बैच टू का रजिस्ट्रेशन साढ़े नौ से दस के बीच में है और बैच थ्री, बैच फोर का जो रजिस्ट्रेशन है वो साढ़े ग्यारह से बारह बजे के बीच में है। हमारा जनपद प्रतापगढ़ बैच थ्री में आता है। अब आते हैं अपने जनपद की ओर। अब दोस्तों हम पहुंच गए हैं 19 अक्टूबर को जनपद प्रतापगढ़ में प्रशिक्षण होना है। 19 अक्टूबर पे जहां प्रशिक्षण होना है वो ज़िले आपके सामने हैं। 19 अक्टूबर को ये पहला जो बैच है दोस्तों मिर्ज़ापुर मुरादाबाद का है और दूसरा बैच आप देख सकते हैं इसमें कई ज़िले शामिल हैं, कुल इक्यावन शिक्षक भाई बहन हैं। और आप ज़िलों को अगर आप देखें तो मेरठ, मुजफ्फरनगर, पीलीभीत, रामपुर, सहारनपुर और संभल और संत कबीर नगर है। तो ये दूसरा बैच है, इससे हमें लेना देना नहीं है क्योंकि पहला और दूसरा बैच जनपद प्रतापगढ़ का नहीं, सेम डे 19 अक्टूबर को ये तीसरे बैच में हमारा जनपद प्रतापगढ़ 19 अक्टूबर 2020 को पड़ रहा है, जहां पे एकेडमिक रिसोर्स पर्सन की संख्या यहाँ 55 दिखाई गई, जो कि हमारे चौवन ARP हैं। एक शिक्षक साथी ने नहीं ज्वाइन किया तो 55 ARPs जो है प्रशिक्षण लेंगे। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ये जो थर्ड बैच है उसका रजिस्ट्रेशन आपका साढ़े ग्यारह से बारह रहेगा, बारह से चार आपको ट्रेनिंग लेना है। और इसका लिंक भी, अब आप कहेंगे कि सर लिंक, तो प्रतापगढ़ का ये लिंक आप बिल्कुल देख लो। प्रतापगढ़ का दोस्तों लिंक है यहाँ पे meet dot Google dot com, sorry meet dot Google dot com slash यहाँ पे लिखा है J T P dash C M W A dash K X C. दोस्तों यही लिंक है। तो ये लिंक चारों दिन, दिनों की लिंक है। आपका 12 से 4 प्रशिक्षण चलेगा, साढ़े ग्यारह से 12 के बीच में आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे। अब आप कहेंगे कि सर रजिस्ट्रेशन का लिंक, तो रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको सेम डे मिलेगा, उसके लिए आप ना परेशान रहिए। ये लिंक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, meet dot Google dot com slash J T P dash C M W A dash K X C. इसी लिंक से आप चारों दिन का प्रशिक्षण लेंगे। अब आते हैं कि आपको जो प्रशिक्षण में लेना है, तो हमारे जनपद का जैसे कि मैंने बताया समूह तीन है, तो हम समूह तीन में ये आपका पहला दिन, पहले दिन आप क्या करेंगे कि साढ़े ग्यारह से बारह बजे तक आप पंजीकरण करा लेंगे, आपका प्रशिक्षण से परिचय होगा। बा-, बारह से साढ़े बारह आपका मिशन प्रेरणा कार्यक्रम के बारे में आपको बताया जाएगा। साढ़े बारह से डेढ़ बजे ARP के कार्य एवं दायित्व आपको बताया जाएगा। डेढ़ से दो बजे आपको कायाकल्प के बारे में बताया जाएगा। दो से साढ़े तीन Diksha app, read along app, e Pathshala एवं संपर्क ऐप के बारे में बताया जाएगा। और उसके बाद दोस्तों साढ़े तीन से चार बजे आपका समेकित शिक्षा के बारे में बताया जाएगा। ये आपका पहला दिन हो गया। अब आते हैं हम लोग दूसरे दिन पे। दूसरे दिन में दोस्तों आपका क्या रहेगा, एकदम आपकी टाइम टेबल बना है। बारह से एक सपोर्टिव सुपरविजन उद्देश्य एवं भूमिका, एक से लेकर ढाई सपोर्टिव सुपरविजन ऐप पे आपकी चर्चा होनी है। ढाई से सवा तीन बजे तक प्रभावी सपोर्टिव सुपरविजन आप कैसे कर सकते हैं, और सवा तीन से चार बजे तक सपोर्टिव सुपरविजन हेतु आवश्यक दक्षताएं। तो ये दो दिन का आपका ट्रेनिंग हो गया। अब आते हैं हम तीसरे दिन। तीसरे दिन पे अगर हम आते हैं तो दोस्तों आपका टाइम फिक्स है, बारह से एक सपोर्टिव सुपरविजन हेतु आवश्यक कौशल, एक से दो आकलन आपको बताया जाएगा, दो से तीन स्वविकास बताया जाएगा, तीन से साढ़े तीन सामुदायिक सहभागिता के बारे में बताया जाएगा और साढ़े तीन से चार शिक्षक डायरी के बारे में बताया जाएगा। अब आपका चौथा दिन आ गया। तो चौथा दिन दोस्तों है मॉड्यूल का। आप देख रहे हैं बारह से एक बारह से बारह चालीस आधारशिला, बारह चालीस से एक बज के बीस मिनट ध्यानाकर्षण, एक बीस से आपका यहाँ पे आप देख रहे हैं एक पचास शिक्षण संग्रह, एक पचास से दो बीस आधारशिला क्रियान्वयन पुस्तिका गणित, दो बीस से दो पचास आधारशिला क्रियान्वयन पुस्तिका हिंदी और ढाई बजे से तीन बीस तक बालिका शिक्षा, तीन बीस से साढ़े तीन बजे तक सपोर्टिव सुपरविजन पुनरावलोकन और उसके बाद साढ़े तीन बजे से चार बजे तक फीडबैक। अब आपकी का प्रशिक्षण चार दिन का दोस्तों ख़त्म हो चुका है। तो आपको बिल्कुल याद रखने हैं कि आपका 19 अक्टूबर से दोस्तों चार दिन का प्रशिक्षण होना है। बिल्कुल हमारे जनपद प्रतापगढ़ के शिक्षक तैयार रहें। इससे संबंधित लेटर जल्द ही माननीय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय के माध्यम से निर्गत होना है। इससे पहले ही मैंने आप सभी को परिचित करा दिया। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश की इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.